आज हम एक्सरसाइज नंबर एट पॉइंट वन के क्वेश्चन नंबर फाइव के पार्ट वन को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हमारे पास दो इक्वेशन गिवन है, x upon p is equal to one plus t square upon two t और एक और इक्वेशन गिवन है y upon q is equal to one minus t square upon two t। हमें क्या करना है, सिंपली हमें t को एलिमिनेट कराना है इन दोनों इक्वेशन से, t को एलिमिनेट कराना है और with the help of formula, मतलब कि फार्मूला मेथड के ज़रिए हमें क्या करना है, t को एलिमिनेट कराना है। तो आइए दोस्तों t को एलिमिनेट कराते हैं। t को एलिमिनेट कराने से पहले आप एक काम ये कर लें कि सबसे पहले इन दोनों इक्वेशंस को नाम दे दें, ये इक्वेशन वन है और ये इक्वेशन टू है। ये दो इक्वेशन आ गई। अब आप क्या करें, इन दोनों इक्वेशन के ऊपर स्क्वायरिंग करें। तो यहाँ पर अगर इसके ऊपर बोथ साइड स्क्वायरिंग होगी तो ये हो जाएगा हमारे पास x square upon p square is equal to is equal to one plus t square का whole square upon two t का स्क्वायर, टू टी का इस तरह स्क्वायर। और इक्वेशन टू के ऊपर भी स्क्वायरिंग कर दें। यहाँ पर इक्वेशन टू के ऊपर भी आपने स्क्वायरिंग कर दी, y square upon q square is equal to one minus t square का whole square upon two t का स्क्वायर, टू टी का स्क्वायर। इस तरह आपने स्क्वायरिंग करनी है दोनों दोनों इक्वेशंस के ऊपर। तो आप स्क्वायरिंग आपने कर दी, आपने वर्डिंग यहाँ पे लिखनी है, आपने वर्डिंग यहाँ लिखनी है कि squaring on both side both sides of equation one and two, equation one and equation two। आपने बोथ साइड स्क्वायरिंग कर दी इक्वेशन वन के और टू के। अब इन दोनों इक्वेशंस को हमें कराना है क्या, इन दोनों इक्वेशन को हमें सब्ट्रैक्ट कराना है। तो हम क्या कहेंगे, एंड सब्ट्रैक्ट एंड सब्ट्रैक्ट। उसके बाद से आप यहाँ पे कॉलन बना के छोड़ दें, इस तरह कॉलन बना दें और छोड़ दें। उसके बाद आप यहाँ पे डिवीजन लाइन ड्रॉ करें, वही काम जो करते हुए आ रहे थे, यहाँ पर माइनस साइन लगा दें और यहाँ पर भी माइनस साइन, मतलब यहाँ पे प्लस साइन था तो इसका साइन चेंज करके माइनस लगा दिया, इसका प्लस साइन था साइन चेंज करके माइनस लगा दिया। उसके बाद से यहाँ पर लिख लें ये x square upon p square minus y square upon q square is equal to, उसके बाद से ये वाली टर्म आएगी वन प्लस टी स्क्वायर का whole square upon two t का स्क्वायर, टू टी का स्क्वायर माइनस माइनस, और ये आ जाएगा आपके पास वन माइनस टी का स्क्वायर का whole square upon two t का स्क्वायर, इस तरह। आगे इसको सिंप्लीफाइड करते हैं, ये डिवीजन लाइन है, इसको अब सिंप्लीफाइड करते हैं। ये जो इक्वेशन हमारे पास आ गई है ये किस तरह होगा, ये तो सिंपल ऐसे लिखा जाएगा x square upon p square, ये ऐसे लिखा हुआ होगा x square upon p square minus y square upon q square, y square upon q square is equal to is equal to ये हो जाएगा हमारे पास। अब यहाँ पर देखें आप तो हमारे पास यहाँ पर a plus B का होल स्क्वायर, वो फॉर्मूला लग रहा है a plus B का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला यहाँ लग रहा है इस वाली टर्म पर, तो हम फॉर्मूला इसको फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे इसके ऊपर। फॉर्मूला क्या होता है a plus B का होल स्क्वायर, वो होता है हमारे पास a का square plus two a b plus b का स्क्वायर। तो a क्या है, a मान लीजिए यहाँ पर वन है और b क्या है, टी स्क्वायर है, तो यहाँ पर a क्या है वन, a क्या है वन और b क्या है हमारे पास टी स्क्वायर और b क्या है हमारे पास टी स्क्वायर, और अपॉन में लिखा हुआ है टू टी का होल स्क्वायर, मतलब कि टू के ऊपर भी स्क्वायर है और टी के ऊपर भी स्क्वायर है। तो टू का स्क्वायर क्या होता है, टू मल्टीप्लाई बाय टू, तो टू मल्टीप्लाई बाय टू क्या होगा फोर, और टी का स्क्वायर क्या होगा टी स्क्वायर। तो आपने यहाँ पर लिख दिया इसके नीचे four t square. Four t square कैसे, टू का स्क्वायर फोर और टी का स्क्वायर टी स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा माइनस, आपने लगाया माइनस, और यहाँ पर फॉर्मूला लग जाएगा वन माइनस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर, यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा, वो कौन सा फॉर्मूला लगेगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, a square minus two a b plus b square. तो यहाँ पर फॉर्मूला लगा देंगे a square minus two a b plus b square, और बड़ी सी यहाँ पे वैसे ब्रैकेट लगा देंगे। अब यहाँ पर a की वैल्यू क्या है वन और b की वैल्यू क्या है टी स्क्वायर, तो यहाँ पर रख दें वन और यहाँ रख दें आप वन और यहाँ रख दें आप टी स्क्वायर, यहाँ रख दें टी स्क्वायर, क्योंकि ये जगह a की थी, ये जगह a की थी, ये जगह b की है और ये जगह b की है। आगे लिखा हुआ है टू टू टी का होल स्क्वायर, तो उससे पहले हमने ये यहाँ पे भी टू टी का होल स्क्वायर देखा था, वो क्या था फोर टी स्क्वायर, तो यहाँ पर भी आप फोर टी स्क्वायर लगा दें।
ये क्या हो जाएगा हमारे पास x square upon p square minus minus y square upon q square, ये ऐसे रहेगा। और यहाँ पर क्या होगा, is equal to ये हो जाएगा हमारे पास वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर मतलब वन मल्टीप्लाई बाय वन, तो क्या आएगा वन, तो आपने वन लिख दिया, plus plus two multiply by t square, ये क्या हो जाएगा हमारे पास टू टी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा टू टी स्क्वायर, और यहाँ पर हो जाएगा प्लस प्लस टी स्क्वायर का स्क्वायर क्या होगा, टी स्क्वायर का स्क्वायर टी की पावर फोर, तो आपने यहाँ लिख दिया टी की पावर फोर। अगर आपको ये पावर समझ में नहीं आ रही है पावर किस तरह आई है, ये बेसिक अलजबरा है बिल्कुल, मतलब कि अलजबरा की बिल्कुल बेसिक है ये। तो अगर आपने हमारी प्लेलिस्ट में बेसिक अलजबरा को विजिट नहीं किया है तो आप एक बार उसको विजिट कर लें, तो आपकी बेसिक अलजबरा की जो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है वो कॉन्सेप्ट भी आपके स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। आगे यहाँ लिखा हुआ है four t square, four t square, और इस वाली टर्म को अब देखते हैं, यहाँ लिखा हुआ है माइनस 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 के बाद से ये ये ब्रैकेट है, ब्रैकेट, और वन का स्क्वायर क्या है वन, माइनस ये रहा minus two multiply by t square, ये हो जाएगा two t square plus plus, और ये हो जाएगा हमारे पास टी की पावर, टी स्क्वायर का स्क्वायर क्या होता है टी की पावर फोर, जैसा यहाँ पे हमने करा था अभी, और ये हो जाएगा हमारे पास फोर टी स्क्वायर, सही। अब जैसा कि मैंने आपको बताया है, मिसाल के तौर पे हमारे पास क्या होता है three upon two minus one upon two, या आप एक और मिसाल ले लें seven minus three, seven minus three answer आप किसी से पूछेंगे सेवन माइनस थ्री का आंसर क्या आता है, कहेगा फोर, और वो वाकई में फोर ही आता है। वो उसकी वजह क्या है मैं बताता हूँ आपको। सेवन के नीचे जो डिनोमिनेटर है ना वो क्या है वन है, मतलब कि जो उसके सेवन के नीचे जो वैल्यू होती है, मतलब कि इसके डिनोमिनेटर में वैल्यू क्या वन है, जो कि पॉसिबल सी बात है, मतलब कि सबको पता है कि यार कुछ नहीं होता तो वहाँ पे नीचे वन होता है, जो कि शो नहीं होता है, वो हिडन होता है। और थ्री के नीचे भी क्या होता है वन होता है, वो शो नहीं हो रहा होता है, वो भी हिडन होता है, तो थ्री के नीचे भी वन है। तो दोनों के डिनोमिनेटर क्या, मिसाल के तौर पे जैसे देखें आप सेवन प्लस फाइव, इसका आंसर क्या आएगा, डायरेक्ट कहेंगे इसका आंसर ट्वेल्व आएगा। तो इसकी वजह क्या है कि इसका डिनोमिनेटर और इसका डिनोमिनेटर सेम है, तो three upon two minus one upon two, तो टू को एक दफ़ा आप लिख लें इस तरह, टू को एक दफ़ा लिख लें, और थ्री माइनस वन ये आएगा टू, टू से टू कैंसिल, इसका आंसर वन आएगा। मतलब ये सबट्रैक्ट क्यों होगा आपस में, ये सबट्रैक्ट इस वजह से हुए हैं क्योंकि इनके डिनोमिनेटर सेम थे। तो अगर आप गौर करें अगर आप गौर करें तो ये इस वाली टर्म में और इस वाली टर्म में दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, दोनों के डिनोमिनेटर सेम है। इसका मतलब ये है कि अलजबरा में या किसी भी अगर न्यूमेरिक में भी ये ऐड या सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं, तो ये ऐड सब्ट्रैक्ट आराम से हो जाएंगे, इसमें कोई मसला नहीं है। अब इसको क्या कराएंगे, सब्ट्रैक्ट करवा लेंगे, तो ये हो जाएगा हमारे पास one plus two t square plus t की पावर फोर, ये लिखा हुआ है, और इसको भी ऐसे लिखते हैं direct minus one minus two t square plus t की पावर फोर, और नीचे सबके नीचे एक दफ़ा लिख लें ये फोर टी स्क्वायर, और ये ऐसे ही चलता रहेगा। ये हो जाएगा x square upon p square minus y square upon q square. ये one plus two t square plus four t की पावर फोर ये ऐसे ही आ जाएगा, ये हो जाएगा one plus two t square plus t की पावर फोर, ये ऐसे ही रहेगा। यहाँ पर ये माइनस मल्टीप्लाई हो रहा है, सबसे ब्रैकेट के अंदर वाले से सबसे माइनस मल्टीप्लाई हो रहा है, तो आप ज़्यादा सोचे नहीं, आप सिर्फ ये कर दें कि अंदर वाले जो भी टर्म लिखी हुई है उनके साइन को चेंज कर दें आप। तो ये हो जाएगा हमारे पास minus one plus two t square minus t की पावर फोर और अपॉन अपॉन क्या है हमारे पास फोर टी स्क्वायर, और ये वाली जो दो टर्म है, ये वाले जो दो टर्म है ये ऐसी सिंपल ऐसी आ जाएंगे यहाँ पर। ये हो जाएगा x square upon p square minus y square upon q square. अब वन यहाँ प्लस का है, ये माइनस का, ये कैंसिल आउट, टी की पावर फोर और टी की पावर फोर माइनस का ये कैंसिल आउट, तो हमारे पास क्या बच जाएगा two t square plus two t square. तो ये हो जाएगा two t square plus two t square, ये हो जाएगा हमारे पास फोर टी स्क्वायर, और ये जो डिवीजन लाइन के नीचे जो लिखा हुआ है डिनोमिनेटर में फोर टी स्क्वायर, ये भी ऐसे लिखा रहेगा, और ये वाली चीज़ ऐसी आ जाएगी यहाँ पे, ये हो जाएगा हमारे पास x square upon p square minus y square upon q square. Four t square four t square four t square ये कैंसिल आउट आकर वन आ जाएगा, तो इसकी जगह आप यहाँ पर वन लिख दें, ये हो जाएगा वन, और ये हो जाएगा हमारे पास x square upon p square minus y square upon q square. ऐसा रिलेशन फाइंड कर लिया, ऐसी इक्वेशन आपने फाइंड कर ली जो कि टी को एलिमिनेट कर दिया आपने, मतलब कि ऐसी इक्वेशन आपने फाइंड कर ली जहां पर आपके पास टी नहीं है। सवाल में आपके पास दोनों इक्वेशन गिवन थी और सवाल में आपसे ये कहा गया था कि आप टी को एलिमिनेट करें with the help of formula, और अपने फॉर्मूले के मुताबिक आपने इस पर फॉर्मूला ही अप्लाई करा।
स्क्वायरिंग की बोथ साइड, ये रहा स्क्वायरिंग है। जैसा कि हमने इससे पहले वाली वीडियो पे भी फॉर्मूला मेथड लगाया था और उसमें भी स्क्वायरिंग की थी। स्क्वायरिंग करने के बाद से क्या किया, इनको सब्ट्रैक्ट करा, सब्ट्रैक्ट करने के बाद से इनको फर्दर सॉल्व किया। सॉल्व करने के बाद से एक इक्वेशन ऐसी आई जिसमें टी नहीं था, मतलब कि उस इक्वेशन में देखें आप तो टी है ही नहीं। तो सवाल में हमारी यही रिक्वायरमेंट थी जो कि हमने पूरी कर ली है। तो हमारा ये फाइनल रिक्वायर्ड आंसर है। आज हम एक्सरसाइज नंबर eight point one के क्वेश्चन नंबर फाइव के पार्ट टू को डिस्कस करने वाले हैं। एक्सरसाइज नंबर eight point one के क्वेश्चन नंबर फाइव के टू में हमारे पास दो इक्वेशन गिवन है जो मैं जो कि मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। X equal to a multiply by one minus t square upon one plus t square, और दूसरी इक्वेशन हमारे पास है y is equal to b multiply by one minus t square upon two t square. ये हमारे पास दो इक्वेशन गिवन है और इन दोनों इक्वेशन से हमें क्या करना है, हमें एलिमिनेट कराना है टी को, टी को एलिमिनेट कराना है दोनों इक्वेशन में। वही है जो हमने इससे पहले वाले क्वेश्चन में काम किया था कि टी को एलिमिनेट कराना है और with the help of formula, मतलब कि सेम क्वेश्चन है, बस पार्ट का डिफरेंस है कि वो पहला पार्ट था और ये दूसरा पार्ट है। तो आइए दोस्तों इसके सोल्यूशन को डिस्कस करते हैं। आप इसको इक्वेशन वन और इक्वेशन टू नाम देने से पहले, जैसा कि हमने exercise number eight point one में हमेशा से ये काम करते हुए आ रहे थे कि हम सबसे पहले इक्वेशन का नाम देते थे, उसके बाद आगे हम इसको सोल्यूशन करते थे। तो इसको आप एक काम करें कि यहाँ पर आप इक्वेशन वन और इक्वेशन टू इसको अभी नहीं बोलें, तो इसको क्या बोलना है फिर अभी नहीं बोलें इसको। आप एक काम करें, इन दोनों इक्वेशन को थोड़ा सा यहाँ पे एक एक दूसरी फॉर्म में आप लिखें, उसके बाद से फिर आप इसको इक्वेशन वन और इक्वेशन टू का नाम देते हैं। इसको देखेंगे तो हो सकता है आपको ये समझ में आ जाए। जैसे ये लिखा हुआ है यहाँ पर one plus t square divide हो रहा है, इधर जाकर ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये वन माइनस टी स्क्वायर ऊपर है, इसको डिवाइड में लेकर आ जाते हैं। देखते हैं अभी ये x है, x को नीचे लेकर आ जाते हैं। सबसे पहले ये a लिखा हुआ है तो यहाँ पर a लिखा रहने दें, x को यहाँ x ऊपर है, x यहाँ इक्वल टू के राइट साइड पर आएगा तो वो नीचे आ जाएगा डिनोमिनेटर में, तो ये डिनोमिनेटर में आ गया x। यहाँ पर one plus t square denominator में है, जब इक्वल टू के इस साइड आएगा तो ये ऊपर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर। ये एक चीज़ समझ नहीं आ रही होगी कि यार डिनोमिनेटर क्या है। डिनोमिनेटर असल में ये जो फ्रैक्शन होता है ना हमारे पास ऐसा, जैसे लिखा हुआ है टू अपॉन थ्री या फिर ये लिखा हुआ है फोर अपॉन थ्री, तो जो नीचे वाली जो ये चीज़ चीज़ होती है ना ये, इसको हम कहते हैं डिनोमिनेटर। सही है।
तो वन प्लस टी स्क्वायर यहाँ डिनोमिनेटर में मतलब नीचे पर है, आप इसको इक्वल टू के उस साइड लेके जाएंगे, लेफ्ट साइड लेकर जाएंगे तो ये ऊपर आ जाएगा, ऊपर आ गया। वन माइनस टी स्क्वायर ये ऊपर था, न्यूमरेटर में था ये, तो इसको इस साइड लेकर आएंगे, इक्वल टू के लेफ्ट साइड पे लेकर आएंगे तो ये डिनोमिनेटर में आ जाएगा, इस तरह वन माइनस टी स्क्वायर करके। तो आपने इस इक्वेशन को थोड़ा सा मॉडिफाई करके इस तरह लिख दिया। आप इसको बॉक्स में बंद कर दें और इक्वेशन का नाम दे दें इक्वेशन वन। यहां से वही इक्वेशन वन का काम शुरू हो जाएगा जो इक्वेशन वन हम डायरेक्ट कहते थे इसको, सही। उसके बाद से y is equal to b कुछ लिखा हुआ है, इसको भी आप इसी तरह करें कि b के नीचे y लिख दें, ये रहा इस तरह b के नीचे आप y लिख दें और टू टी स्क्वायर उधर लिख दें और वन माइनस टी स्क्वायर इसके नीचे लिख दें, ऐसे two t square upon one minus t square, ये इस तरह आप लिख दें और इसको आप नाम दे दें इक्वेशन टू, ये इक्वेशन टू हो जाएगी। आप एक चीज़ गौर कर रहे होंगे कि हमें क्या करना है, एलिमिनेट कराना है टी को, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। तो आइए इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करते हैं। वही पुराना काम है जैसे हमने इससे पहले वाले पार्ट में किया था कि हमने इसमें स्क्वायरिंग कर दी थी, यहाँ पर स्क्वायरिंग नहीं करनी है, यहाँ पर थोड़ा सा मॉडिफाइड फॉर्म में लिखना है। और दूसरा काम ये था हमारा कि दोनों को सब्ट्रैक्ट करा देते, तो यहाँ पर भी अब दोनों को सब्ट्रैक्ट कराएंगे, वही स्टेप हम यूज़ करेंगे। तो दोनों को सब्ट्रैक्ट कराते हैं तो ये हो जाएगा हमारे पास वन प्लस टी स्क्वायर, थोड़ी सी जगह छोड़ देंगे ताकि यहाँ वर्डिंग लिख सकें कि यार सब्ट्रैक्ट और जो equation one equation two, wording लिखने में आसानी होगी। तो आप ये पहले ये वाली साइड लिख लें यहाँ पर ऐसे one plus t square upon one minus t square, और इस ये वाली साइड सब्ट्रैक्ट होगी तो माइनस ये हो जाएगा हमारे पास two t square upon one minus t square, one minus t square, और इक्वल टू के यहाँ पे क्या था ए अपॉन एक्स है, तो यहाँ पे लिखिए आप ए अपॉन एक्स और बीच में माइनस लगा दें, ये हो जाएगा हमारे पास बी अपॉन वाई, ये हो जाएगा माइनस बी अपॉन वाई। मतलब देखें सब्ट्रैक्ट कैसे कराया आपने, सब्ट्रैक्ट इस तरह कराया, ये जो पहली टर्म थी one plus t square upon one minus t square, ये वाली यहाँ प्लस में आ गई, तो इसके जो राइट साइड पे जो लिखा हुआ था ए अपॉन एक्स, आपने इसको भी प्लस में लिखना है। देखिए प्लस है मतलब कि कोई साइन शो नहीं हो रहा, माइनस होता तो साइन साइन जो है वो शो हो रहा होता है, मगर यहाँ पे यहाँ पे क्या है प्लस है, तो प्लस का साइन हिडन होता है, शो नहीं हो रहा होता। और two t square upon one minus t square से पहले क्या आ रहा है, माइनस आ रहा है, तो बी अपॉन वाई इसकी जो राइट साइड थी उससे पहले भी माइनस आ रहा है। तो आपको इस तरह समझने में थोड़ी आसानी हो जाएगी। आपने क्या करा, ऊपर लिख दिया आपने subtract, subtract equation two from equation one, equation two From equation one, मतलब हमने इक्वेशन वन से सब्ट्रैक्ट कराया इक्वेशन टू को, इसके बोलने का मतलब ये है। उसके बाद आप क्या करेंगे, ये जो लिखा हुआ है one minus t square one minus t square, आप देख सकते हैं कि दोनों टर्म में हमारे पास one minus t square denominator में है। हमने इससे पहले जो क्वेश्चन करा था हमने वहां पर भी यही बात समझाई थी आपको कि कोई भी मतलब कि कोई भी नंबर आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट उस वक्त तक नहीं हो सकते जब तक उनके डिनोमिनेटर सेम ना हो। मिसाल के तौर पे जैसे लिखा हुआ है हमारे पास थ्री अपॉन टू और लिखा हुआ है यहाँ पे प्लस वन अपॉन थ्री या वन अपॉन फाइव, मिसाल दे रहा हूँ, ये लिखा हुआ है। तो ये दोनों कभी भी ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकते। आप ये हमेशा याद कर लें कि कोई भी, जैसे ये एक टर्म है और ये एक टर्म है, ये दोनों ऐड और सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकते। वो कब तक नहीं हो सकते? जब तक इनके डिनोमिनेटर सेम ना हो जाए। डिनोमिनेटर मतलब जैसे ये जो नीचे का नंबर है, ये दोनों नंबर अगर सेम हो गए तो ये फिर ऐड या सब्ट्रैक्ट होंगे, वरना नहीं होंगे। एक और सबसे सबसे अच्छी मिसाल आप खुद याद करें कि थ्री प्लस फोर, इसका आंसर क्या होता है? हर बंदा कहेगा इसका आंसर क्या होता है, इसका आंसर सेवन होता है। वाकई में सेवन होता है, सेवन है। तो ये सेवन किस तरह आया? ये इस तरीके से आया कि इसके नीचे यहाँ पर क्या होता है, वन, थ्री के नीचे वन हिडन है, शो नहीं हो रहा होता, हमें पता है है वन, और फोर के नीचे भी वन है, हमें पता है शो नहीं शो नहीं करते हैं इसको, ये हिडन है, ये भी वन है। तो दोनों के डिनोमिनेटर क्या थे? सेम थे। तो ये क्या हो गए? ऐड हो गए, ऐड होकर यहाँ पर भी वन आ गया। तो आप अगर इस चीज़ में गौर करें तो यहाँ पर क्या है, इन दोनों टर्म में क्या है, डिनोमिनेटर दोनों के सेम है। जब डिनोमिनेटर सेम है इसका मतलब है ऊपर वाली चीज़ ऐड या सब्ट्रैक्ट हो सकती है। तो डिनोमिनेटर सेम है, आप डिनोमिनेटर को एक दफ़ा लिख लें इस तरह वन माइनस टी स्क्वायर करके, और ऊपर में जो है वन प्लस टी स्क्वायर ये हो जाएगा हमारे पास वन प्लस टी स्क्वायर ऐसी रहेगा, और बीच में माइनस है, आप माइनस लगा दें। यहाँ लिखा हुआ है टू टी स्क्वायर, आप यहाँ पे टू टी स्क्वायर लिख लें और is equal to a upon x minus b upon y. T square से पहले क्या है कोफिशिएंट इसका वन है, और टी स्क्वायर से यहाँ कोफिशिएंट क्या है माइनस टू है, तो वन प्लस का है और माइनस टू मतलब कि टू जो है वो माइनस का है, तो वन माइनस टू क्या होगा माइनस वन। तो यहाँ आप लिख लेंगे one minus t square upon one minus t square is equal to a upon x minus b upon y. ये इस तरीके से आ गया। आप देख सकते हैं कि ऊपर वन माइनस टी स्क्वायर है और नीचे भी वन माइनस टी स्क्वायर है, तो इसका आंसर क्या आएगा वन, और ये हो जाएगा हमारे पास a upon x minus b upon y. सही, ये इस तरीके से लिखा हुआ है, आप पलट के लिख दें तो ये हो जाएगा हमारे पास a upon x minus b upon y is equal to one.
तो आपका ये रिक्वायर्ड आंसर है। आज हम exercise number eight point one के क्वेश्चन नंबर सिक्स के पार्ट वन को डिस्कस करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स के पार्ट वन में हमारे पास दो इक्वेशन गिवन है। पहली equation p x square plus q x minus r is equal to zero और दूसरी इक्वेशन हमारे पास है a x square plus b x minus c is equal to zero. हमें क्या करना है, हमें इन दोनों इक्वेशन से हमें क्या करना है, एक्स को एलिमिनेट कराना है। और एक यही है, एक्स को एलिमिनेट जब कराएंगे तो एक तीसरी इक्वेशन भी आएगी। वो तीसरी इक्वेशन हमारी क्या होगी, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स कह लें या एक्स को मतलब कि एक्स उसमें नहीं होगा मौजूद, वो एलिमिनेट मतलब एलिमिनेट हो चुकी होगी उस इक्वेशन से, तीसरी इक्वेशन से। वो तीसरी इक्वेशन जो बनानी है हमें वो किस मेथड से बनानी है, वो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से बनानी है। तो आइए दोस्तों इसको इसके सोल्यूशन को देखते हैं आज, और आज इसके मेथड के बारे में डिस्कस करते हैं कि किस तरह अप्लाई होता है ये। तो सबसे पहले आप इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू में आप नाम दे दें कि ये इक्वेशन वन है और इक्वेशन टू है। उसके बाद से आप क्या करें, आप यहाँ देख सकते हैं कि इसके पास p है एक्स स्क्वायर के साथ, इसके पास p है और इसके पास a है। तो आप क्या करें, इस पूरी इक्वेशन, पहली वाली जो इक्वेशन है, इस पूरी इक्वेशन को a से मल्टीप्लाई करवा दें। तो जब इस पूरी इक्वेशन को मैं a से मल्टीप्लाई करा दूंगा तो ये हो जाएगा हमारे पास a p x square plus a q x minus a r is equal to zero. और दूसरी इक्वेशन हमारे पास है a x square plus b x minus c. इसके पास आप देखें p नहीं है, इसके पास a नहीं था, इसके पास p नहीं है। तो हमने क्या करा, इस पूरी इक्वेशन को p से मल्टीप्लाई करवा दिया। तो हमारे पास क्या आ गया, ये हमारे पास आ गया a p x square plus b p b p x minus b minus p c is equal to zero, b p x minus p c is equal to zero. उसके बाद आप क्या कराएंगे, इन दोनों इक्वेशन को आप सब्ट्रैक्ट करा देंगे। तो हमने सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट कराने का मतलब यही होता है कि इसके साइन चेंज कर देना। ये प्लस है तो माइनस हो गया, ये प्लस है तो माइनस हो गया, और ये माइनस है तो ये यहाँ पर बच गया ए क्यू एक्स। तो हमने यहाँ लिख लिया ए क्यू एक्स, ये ए क्यू एक्स यहाँ पर आ गया minus B P x minus B P x, ये हो गया हमारे पास माइनस ए आर, और ये हो गया हमारे पास प्लस पी सी, ये हो जाएगा plus P C is equal to zero. हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन से हमने x common निकालना है। तो ये हो जाएगा हमारे पास a q minus B P और x common इस तरह आ गया, और यहाँ से हमने दोनों में से कॉमन निकाला माइनस को, तो ये हमारा कॉमन माइनस कॉमन निकाल लिया तो आ गया a r minus P C is equal to zero. सही।
ये जो पूरी माइनस के साथ है, इस पूरी चीज़ को आप राइट हैंड साइड की तरफ शिफ्ट करवा दें, इक्वल टू की राइट हैंड साइड की तरफ। तो ये माइनस क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, और जो ब्रैकेट अंदर की है वो वैसी ही शिफ्ट हो जाएगी उधर। तो ये शिफ्ट हो गया हमारे पास इस तरह A R minus P C, सही। ये माइनस कन्वर्ट हो गया यहाँ पे प्लस में, मतलब कि ये माइनस जो था पूरी ब्रैकेट के साथ, ये पूरी ब्रैकेट यहाँ पर आ गई, ये माइनस की थी। आप ब्रैकेट लगा लें अगर मुश्किल लग रहा है तो। यहाँ माइनस का था ये, इस तरफ आकर ये प्लस का हो गया। और ये कैसे हो गया, ये हमारे पास है A Q minus B P और एक्स बार। ये A Q minus B P multiply हो रहा है एक्स से, तो जब इक्वल टू के राइट हैंड साइड पे जाएगा तो ये डिवाइड हो जाएगा, तो ये डिवाइड करवा दें आप, तो ये हो जाएगा हमारे पास x equal to A R minus P C upon A Q minus B P. ये आपके पास एक x में एक टर्म आ गई है, मतलब कि x की एक इक्वेशन आपने बना ली, आपने इसको इक्वेशन का नाम दे दिया इक्वेशन थ्री। उसके बाद हमें क्या करना है, अब हमें दूसरा स्टेप हमारे पास क्या है कि इस Q को देखना है। X में देखें, इस x के पास Q है और इस इक्वेशन में x के पास B है, यहाँ पर x के पास Q है और यहाँ पर x के पास B है। तो हम क्या करेंगे, ऐसी मल्टीप्लिकेशन करेंगे इससे कि यहाँ पर क्या आ जाए, बी क्यू आ जाए, तो पूरी इक्वेशन को B से मल्टीप्लाई करवा देंगे तो यहाँ पे बी क्यू आ जाएगा। और दूसरी इक्वेशन को अगर Q से मल्टीप्लाई करवा देंगे तो यहाँ पर क्या रहेगा, यहाँ पर भी बी क्यू आ जाएगा, बी क्यू एक्स आ जाएगा, और यहाँ पर भी बी क्यू एक्स है, तो उसको बी क्यू एक्स करने के बाद से उनको भी सब्ट्रैक्ट करेंगे हम। तो आइए दोस्तों इसको देखते हैं आगे किस तरह इसको किस तरह करना है। यहाँ पर आप ये करेंगे, ऐसे आपने लाइन ऐसे ड्रॉ कर ली हल्की सी, यहाँ पर अपने यहाँ पर पी एक्स स्क्वायर है, ये पूरी जो इक्वेशन है, आप पहली इक्वेशन इसको मल्टीप्लाई करा दें बी से, क्योंकि दूसरी इक्वेशन में एक्स के पास क्या है, बी है, पहली इक्वेशन में एक्स के पास क्यू है, बी नहीं है, तो बी से मल्टीप्लाई करवा दें पहली इक्वेशन को। तो पहली इक्वेशन को बी से मल्टीप्लाई कराया तो हमारे पास हो गया B P X square plus B Q X और minus R is equal to zero. और दूसरी इक्वेशन को आपने क्या कराया, क्यू से मल्टीप्लाई, तो ये हो गया A Q X square plus B Q X minus C is equal to zero. मगर यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे गलती ये कर रहे हैं कि यहाँ पे मतलब कि मल्टीप्लाई are से भी कराना पड़ेगा। देखें बी जो है वो पूरी इक्वेशन पहली इक्वेशन से मल्टीप्लाई हो रहा है बी, तो पहली इक्वेशन में देखिए पी से पी एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो रहा है बी, क्यू एक्स से मल्टीप्लाई हुआ बी, तो आर से भी मल्टीप्लाई होगा बी, तो ये हो जाएगा बी आर.
और दूसरी इक्वेशन को हमने किससे मल्टीप्लाई कराया है, क्यू से, तो A x square multiply by Q A Q x square, B x multiply by Q तो बी क्यू एक्स, तो यहाँ पे क्यू से मल्टीप्लाई कराएंगे सी को, तो ये हो जाएगा क्यू सी। आप इन दोनों इक्वेशन को क्या कराएं, सब्ट्रैक्ट करा लें। सब्ट्रैक्ट का मतलब ये होता है कि साइन चेंज कर दें, यहाँ प्लस था तो माइनस, यहाँ प्लस था तो माइनस, यहाँ माइनस था तो प्लस। बी क्यू एक्स और बी क्यू एक्स ये दोनों कैंसिल आउट हो गए सेम होने की वजह से, मतलब एक प्लस का था एक माइनस का था, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए। यहाँ पर क्या बचा, यहाँ पर बचा है हमारे पास B P x square minus A Q x square minus B R plus Q C is equal to zero. इन दोनों इक्वेशन से आप क्या करें, एक्स स्क्वायर कॉमन निकाल लें, तो हमने एक्स स्क्वायर कॉमन निकाल लिया और यहाँ क्या बच गया B P minus A Q, और यहाँ क्या दोनों में माइनस कॉमन निकाल लें तो क्या बच जाएगा B R minus Q C is equal to zero. जैसा कि हमने आपको ये पहले ही बताया कि अगर कॉमन लेने में कभी भी गलती हो जाए, कभी ऐसा लगता है कि आप कॉमन गलत ले रहे हैं, तो आप एक काम करें, जब कॉमन ले लें आप उसके बाद से इसको मल्टीप्लाई करा के दोबारा पीछे स्टेप में, प्रीवियस स्टेप में जाने की कोशिश करें। अगर आप प्रीवियस स्टेप में सही पहुंच जाएंगे इसका मतलब है आपने कॉमन सही निकाला है। इसको चेक कर लेते हैं, अगर आपको डाउट है या मुझे भी डाउट अगर लग रहा है तो। X square multiply by B P तो B P x square, x square multiply by A Q तो ए क्यू एक्स स्क्वायर। इसका मतलब है ये दोनों टर्म की हमने जो बोली थी कॉमन लिया था यहाँ पे, ये बिल्कुल सही है। इन दोनों में कॉमन देखते हैं, माइनस कॉमन निकाला, minus multiply by minus one multiply by B R तो माइनस बी आर सही है, माइनस माइनस प्लस और क्यू सी क्यू सी बिल्कुल सही है, is equal to zero बिल्कुल सही आया है कॉमन। हमने ये कॉमन निकालने का जो मेथड था ना कि कॉमन को चेक कैसे करते हैं आप, तो हमने रिमाइंडर थ्योरम में हमने ये बहुत दफ़ा प्रैक्टिस की थी। अगर आपने रिमाइंडर थ्योरम वाली प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो आप उसको एक बार विजिट कर लें, तो आपको रिमाइंडर थ्योरम वाली प्लेलिस्ट भी आपको बिल्कुल समझ में आ जाएंगी और रिमाइंडर थ्योरम में भी कॉमन निकालना आसान हो जाएगा बहुत। आगे चलते हैं, ये जो minus B R minus Q C है, B R minus Q C है, इस पूरी चीज़ को, पूरी ब्रैकेट को आप इक्वल टू के, अभी तो लेफ्ट साइड पर है, इक्वल टू के राइट साइड पर आप शिफ्ट कर दें। जब राइट साइड पे शिफ्ट करेंगे तो ये माइनस प्लस में चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका B R minus Q C और ये क्या हो जाएगा, ये ऐसी रहेगा सिंपल, ये हो जाएगा x square B P minus A Q. ये आपको हो सकता है समझ में नहीं आ रहा हो, ये इस तरह होगा। देखें ये जो एक्स स्क्वायर और B P minus A Q है ये ऐसी सेम उतर जाएगा, और ये माइनस के साथ जो ब्रैकेट में लिखा हुआ है ये माइनस वाला अगर लेफ्ट राइट साइड जाएगा इक्वल टू के उस साइड, मतलब कि अभी माइनस के लेफ्ट साइड लिखा हुआ है, जब ये राइट साइड जाएगा तो ये प्लस का हो जाएगा, पूरा पूरी ब्रैकेट प्लस की हो जाएगी। तो देखिए हमने प्लस की लिख दिया, एक्स स्क्वायर को ऐसे ही छोड़ दें, ये B P minus A Q उधर आकर डिवाइड करवा दें तो ये हो जाएगा B R minus Q C upon B P minus A Q.
और एक्स स्क्वायर की ये वैल्यू आ गई। सो दोस्तों हमने एक्स स्क्वायर की वैल्यू फाइंड कर ली और एक्स की वैल्यू फाइंड कर ली। आप ये एक काम करें इसमें कि आप ना इसकी इक्वेशन थ्री में आप होल स्क्वायरिंग कर दें एक्स एक्स की, मतलब कि यहाँ पर भी एक स्क्वायरिंग करें और यहाँ पर भी, मतलब कि इक्वेशन थ्री के बोथ साइड स्क्वायरिंग कर दें। जब आप बोथ साइड स्क्वायरिंग करेंगे ना तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये भी एक्स स्क्वायर है, सेम है। तो हम इसका सोल्यूशन फिर देखते हैं आगे किस तरह होगा। ये जो तीसरी इक्वेशन जो लिखी थी यहाँ पर एक्स स्क्वायर वाली, एक्स वाली, वो एक्स वाली इक्वेशन क्या लिखी थी, वो एक्स वाली हमारे पास इक्वेशन आई थी A R minus P C, A R minus P C और A Q minus B P, A Q minus B P, A Q minus B P, A R minus P C. सही। हमने क्या करना है, ये जो तीसरी इक्वेशन थी हमने लिखा यहाँ पे from equation three, from equation three आप क्या करें इसके बोथ साइड स्क्वायरिंग कर दें। आपने लिखा स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड। जब इसकी स्क्वायरिंग करेंगे बोथ साइड तो ये हो जाएगा x का स्क्वायर और यहाँ पर भी हो जाएगा A R minus P C का होल स्क्वायर और A Q minus B P इसका भी होल स्क्वायर हो जाएगा, A Q minus B P का होल स्क्वायर। तो ये खोल देंगे इसको, ये हो जाएगा हमारे पास x square is equal to A R minus P C का whole square is upon A Q minus B P का होल स्क्वायर। ये इस तरह आपने इसको डब्बे में बंद कर दिया। सही। जैसा कि ये तीसरी इक्वेशन थी तो इसके बाद ये इसकी चौथी इक्वेशन थी और अब ये पांचवी इक्वेशन है। एक चीज़ अगर आप गौर करें तो यहाँ पर भी इसके इस साइड एक्स स्क्वायर है और यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर है। इसका मतलब है दोनों की क्या लेफ्ट हैंड साइड क्या है, सेम है। मतलब जैसे फर्ज करें ऐसे लिखा हुआ है three is equal to x और एक और जगह लिखा हुआ है three is equal to y, three is equal to x लिखा हुआ है और three is equal to y है। तो इसका मतलब ये है कि x और y ये दोनों आपस में बराबर है। हमने इन दोनों को फिर वो करा लिया, कंपेयर करा लिया। तो कंपेयर कराएंगे तो क्या आएगा हमारे पास, ऐसी वाली आ जाएगी A R minus P C का whole square upon A Q minus B P का होल स्क्वायर, सही, is equal to यहाँ पर क्या है हमारे पास लिखा हुआ है B R minus Q C upon B P minus A Q, ये यहाँ पर लिखा हुआ है।
अब हमने क्या करना है, हमने ये देखना है कि यार कोई चीज़ कैंसिल आउट तो नहीं हो रही है। तो अगर आप गौर करें तो यहाँ पर ये B P minus A Q है, अगर यहाँ पर क्या लिखा हुआ है A Q minus B P लिखा हुआ है, यहाँ से मैं माइनस कॉमन निकाल लेता हूँ, अगर यहाँ से माइनस कॉमन निकाल लेता हूँ तो ये क्या हो जाएगा A Q minus B P। देखिए ये चीज़ तो कोई कट नहीं रही है, ये ऐसी आ जाएगा A R minus P C का स्क्वायर, ये हमने ऐसे लिख दिया A R minus P C का होल स्क्वायर, ये ऐसी आ गया A R minus P C का whole square is equal to is equal to ये लिखा हुआ है B R minus Q C, B R minus Q C, सही। यहाँ लिखा हुआ है अपॉन में A Q minus B P, A Q minus B P, A Q minus B P का whole square, A Q minus B P का होल स्क्वायर। और यहाँ पर क्या है B P minus A Q है, तो मैं क्या करूँगा इसको ऐसे लिख दूंगा A Q minus B P और माइनस साइन बाहर निकाल लूंगा इस तरह, minus A Q minus B P, इस तरह निकाल लिया मैंने बाहर, सही है। माइनस को, ये माइनस नीचे डिनोमिनेटर में है, इसको सेंटर में ला के लिख दें तो ये हो जाएगा is equal to minus, ये हो जाएगा आपके पास B R minus Q C, ये इस तरीके से हो जाएगा। मतलब ये माइनस उठा के मैंने सेंटर के पास लिख दिया, सेंटर में लिख दिया। और यहाँ पर क्या आ गया, यहाँ पर आ गया A Q minus B P, ये इस तरीके से आ गया। और यहाँ पर क्या है, ये जो पूरी साइड है ये ऐसी उतार देंगे, ये हो जाएगा A R minus P C का whole square upon A Q minus B P का होल स्क्वायर। ये एक और ये एक, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर बचेगा हमारे पास A R minus P C का whole square is equal to minus B R minus, या आप इस तरह लिख लें B R minus Q C. ये जो डिवाइड हो रहा है A Q minus B P, ये उस साइड जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा A Q minus B P, A Q minus B P यहाँ डिवाइड हो रहा था, उधर जाके मल्टीप्लाई हो गया, ये मल्टीप्लाई हो गया उधर जाके, ये माइनस अंदर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा minus A Q minus A Q A Q plus minus A Q minus minus plus B P B P और B R minus Q C. और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है A R minus P C का होल स्क्वायर, इसको बी पी को पहले लिख दें, ये हो जाएगा आपके पास B P minus A Q और यहाँ लिखा हुआ है B R minus Q C और यहाँ लिखा हुआ है A R minus B C का होल स्क्वायर। तो इस तरह हमने ऐसी इक्वेशन फाइंड कर ली जिसमें हमारे पास, अगर आप ये देखें तो ये जो इक्वेशन हमने फाइंड की है ये एलिमिनेट, इस इक्वेशन से x eliminate हो गया है। मतलब ये ऐसी इक्वेशन है जिसमें x नहीं आ रहा और ये सवाल में हमें करने के लिए कहा गया था by using cross multiplication method. आज हम exercise number eight point one के क्वेश्चन नंबर सिक्स के पार्ट थ्री को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हमारे पास दो इक्वेशन गिवन है, three x plus four y is equal to twenty two और एक और इक्वेशन हमारे पास गिवन है minus four x plus five y is equal to forty three. हमें क्या करना है, हमें दोनों इक्वेशन में से दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है। सॉल्व करते हुए एक ऐसी इक्वेशन बनानी है जिसमें x ना आए, और वो किस मेथड से करना है, वो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से करना है। तो आइए दोस्तों इसके सोल्यूशन की तरफ देखते हैं और इसके सॉल्व इसको इस सवाल को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आप ये करें कि इक्वेशन का नाम दे दें, ये इक्वेशन वन है और ये इक्वेशन टू है। सबसे पहली वाली इक्वेशन हमारे पास है three x plus four y is equal to twenty two. आप अगर गौर करें तो इसके पास फोर नहीं है और दूसरी वाली इक्वेशन में x के पास थ्री नहीं है। तो आप ये काम करें कि इस पूरी इक्वेशन को फोर से मल्टीप्लाई करवा दें और इस पूरी इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करवा दें, तो एक कॉमन नंबर आ जाएगा, वो आ जाएगा हमारे पास ट्वेल्व। मगर एक मसला ये हो जाएगा कि ऊपर में प्लस का ट्वेल्व आ जाएगा और नीचे में माइनस का ट्वेल्व आ जाएगा। मगर हमें क्या चाहिए, <clears throat> sorry sorry हमें क्या चाहिए, हमें ये चाहिए कि ऊपर भी प्लस का नंबर माइनस का ट्वेल्व चाहिए और नीचे भी माइनस का ट्वेल्व चाहिए, मतलब कि सेम नंबर चाहिए। एक्स के जो एक्स का जो भी कोफिशिएंट होगा वो सेम चाहिए। तो हम क्या करेंगे, ऊपर वाली जो इक्वेशन है उसको माइनस फोर से मल्टीप्लाई कराएंगे। तो हमने क्या करा, हमने माइनस फोर से मल्टीप्लाई करवाया ऐसे, माइनस फोर और three x plus four y is equal to twenty two हमने ऐसे लिखा। और दूसरी इक्वेशन को हमने किससे कराया, हमने दूसरी इक्वेशन को थ्री से कराया। ये बोथ साइड होगा ना multiply, four multiply by minus four multiply by twenty two. दूसरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कराना है थ्री से बोथ साइड, तो ये हो जाएगा हमारे पास four x plus five y is equal to three multiply by forty three. आप इसको मल्टीप्लाई कराएं, फोर मल्टीप्लाई बाई थ्री ये हो जाएगा आपके पास ट्वेल्व, माइनस का माइनस का ट्वेल्व और एक्स ऐसे आ जाएगा। ये हो जाएगा हमारे पास minus four multiply by four, ये हो जाएगा माइनस का सिक्सटीन वाई सही। Four multiply by twenty two, तो ये हो जाएगा हमारे पास four two the eight, four two the eight, ये हो जाएगा एटी एट और माइनस का। अब इस इक्वेशन की बारी है, three multiply by minus four, तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का ट्वेल्व एक्स और थ्री मल्टीप्लाई बाई फाइव, तो ये हो जाएगा हमारे पास प्लस का फिफ्टीन वाई। उसके बाद से three multiply by forty three, तो ये हो जाएगा हमारे पास थ्री मल्टीप्लाई बाई थ्री, ये हो जाएगा हमारे पास नाइन और थ्री मल्टीप्लाई बाई फोर, ये हो जाएगा हमारे पास ट्वेल्व। और हम यहाँ पे डिवीजन लाइन ड्रॉ करेंगे और इन दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करा लेंगे। सब्ट्रैक्ट में क्या होता है, साइन चेंज करते हैं नीचे वाली इक्वेशन का। तो ये जो इक्वेशन गिवन है, अगर एक्सप्रेशन होती है तो एक्सप्रेशन का साइन चेंज करते हैं, मगर यहाँ पर क्या इक्वेशन गिवन है तो इक्वेशन का साइन चेंज करेंगे। तो साइन चेंज करा हमने, यहाँ पे प्लस लगाया, यहाँ माइनस लगाया और यहाँ माइनस लगा दिया, क्योंकि इससे वन ट्वेंटी नाइन से पहले प्लस था। ट्वेल्व एक्स प्लस यहाँ पे माइनस ट्वेल्व एक्स और यहाँ पे प्लस ट्वेल्व एक्स है, ये और ये आपस में क्या हो गए, कैंसिल आउट। माइनस का सिक्सटीन और माइनस का फिफ्टीन, तो ये हमारे पास आएगा माइनस का थर्टी वन और y is equal to minus का एटी एट माइनस का वन ट्वेंटी नाइन। इसको रफ वर्क में देख लेते हैं, वन ट्वेंटी नाइन और एटी एट, इसको ऐड मतलब कि माइनस माइनस है ना, ये दोनों मतलब कि ऐड हो जाएंगे ये। तो नाइन और एट हमारे पास आएगा सेवन, सेवन के बाद से वन, वन और टू थ्री, थ्री और एट इलेवन, इलेवन के बाद से वन और यहाँ पे वन और वन हमारे पास आ जाएंगे टू। तो इसका आंसर आएगा हमारे पास माइनस का टू वन सेवन। ये चीज़ आपको समझ में शायद आ रही होगी कि माइनस का एटी एट और माइनस का वन ट्वेंटी नाइन है, ये किस तरह ऐड हो सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे माइनस के एटी एट रुपीज़ मैंने अपने भाई से लोन लिए थे, मतलब ये लोन को मैं नेगेटिव में कह रहा हूँ कि नेगेटिव साइन जो है ना वो लोन शो कर रहा है। फिर मैंने क्या करा, अपने भाई से और लोन ले लिया वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़। पहले मैंने एटी एट लिया था, अब मैंने वन ट्वेंटी नाइन और ले लिया लोन, तो लोन ऐड हो गए मेरे पास। तो लोन ऐड होकर कितने आ गए, टू वन सेवन। अब y को यहाँ पर अकेला छोड़ देंगे और थर्टी वन को माइनस थर्टी वन को डिवाइड करवा देंगे टू वन सेवन से, minus two one seven divided by thirty one, y is equal to ये रहा। तो थर्टी वन से इसको डिवाइड कराएंगे, थर्टी वन से जब इसको डिवाइड कराएंगे सेवन के टेबल में देखते हैं थर्टी वन को, thirty one multiply by seven, seven multiply by seven और सेवन मल्टीप्लाई बाई थ्री, ये हो जाएगा हमारे पास टू वन सेवन। तो सेवन के टेबल में कट गया, ये वन हो गया और थर्टी वन से इसको काटेंगे तो ये सेवन आ जाएगा और ये माइनस थर्टी वन था तो माइनस थर्टी वन ये रहा। तो y is equal to क्या आ गया हमारे पास, सेवन। तो ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर है। आज।